नमस्कार किसान बाइयों ये दिसम्बर का महीना चल रहा है और आप देखते हैं हर समय की दिसम्बर के महनों में काफी सब्जियों के रेट जो है कम हो जाते हैं खासका टमाटा जैसी फैसल जो होती है हमारी उसके रेट मार्गेट में जो है बहुत कम हो जाते हैं तो अब कम ह जाने के चक्कर में यह होता है कि हमें हर्वेस्टिंग करना उसकी फटिकेसन करना और उसके लेवरों का खाच ने कालना भी बड़ा मुश्किन हो जाता है कभी कभी देखना में यह आता कि कि सान्छ टमाटर की फैसल को सरकों पर फेक के भी चल जाते हैं यानि, वेलिगभाग है जिसमें कि कभी कभी रेट बहुत डाउन हो जाते हैं लागत हमारी नहीं निकल पाती तो हम उसमें खाद कैसे दें तो ऐसी सिती में दोस्तों हमारी जो लागत है वो ज्यादा हो जाती है और हमारी जो आवाख है यानि कि हमारी जो मुनाफ़ा मिलने वाला हमारा काम हो जात तो आज में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि ऐसी सिर्यादी है कि आपकी जो खाद की लागत बहुत ज्यादा हो जाती है उससे जो हमें जो प्राबिट होने वाला वो काम हो जाता है तो हम जो है कुछ जुगाड करके जो है कुछ खादें हैं जैसे मैं आपको ती तो हमें उपलब्ध मिल रहे हैं, उनसे हम कम दाओं पर अपने घर पर ही उनको तैयार कर सकते हैं. तो नमस्कर दोस्तों मैं हूँ राकिश सहू, आप देख रहे हैं आगरोजीवन बाते किसान की बने रहे हैं, मैं आपको पताओंगा आज की इन तीनों खादों को कैसे हम इनकी लागत हम कम कर सकते हैं. दोस्तों यदि आपको टमाटा के फट्टी के सेडिल के बारे में जानकारी चाहिए तो चैनल पर जो है एक वीडियो उपलब्ध है मैं इसकी लिंक आपको आई बटन पर दे दूँगा आप चाहें तो उसको जाकर देख सकते हैं कि चले है दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और हम शिरुबास करते हैं तेरा। यह से आपको नाम से पता चलता है कि वहती है लेकिसी पर ंपर नीचे इसके रेत हो जाते हैं। लेकिन मैं आज आपको एक टेक्निक बताऊंगा जिसके तहट आप उसकी खाद की गिमा जो है बहुत कम कर सकते हैं दोस्तों तेरा जिरू पेंटाज बना लिए में दो चीज़ों के अब सकता होगी एक तो यूजिया के अब सकता होगी और एक तो होगी पोटास पोटास की जब भी में बात करूंगा तो आप उसे MOP यहने की वाइट पोटास जो होती हमारी 60% जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों की यूजिया में 46% नाइटोजें होती और मोपी में 60% पोटास की मात्रा होती है बाइट पोटास में तो हम 13.05 बनाने के लिए इन्हीं दोनों चीजों का इस्तमाल करेंगे तो जो नाइटोजन होती हमारे याने की लिया उसकी जो कीमत होती ही लगबग 6 रुपी याने आपको 266 रुपे प्रती बैग 45 किलो का मिलते है तो लगबग उससी रेट आते हैं वो 6 रुपे केजी आते हैं वहीं मोपी की बात कर रहे हैं तो लगबग 18-20 कğ मानने के लिए हम यहां 25 ग्राम यूरिया लेनफिते हैं और वहीं पॉतास की मातरा होथी हमें वो 300,500 ग्राम यानि 750 ग्राम हमें पोतास की मातरा यादी हम लेते हैं तो हमारी जो 13z45 है बनकर के ट्यार हो जाती है यारेटبة का क्लेशन करते हैं मैं लगबक 24 रोपय की हमें यूरिया लगएगी और 14 रोपय की हमें 13.45 की तो वो हमें लगबक 100 से 120 रुपे केजी मिलता है तो आप देख सकते हैं कि अगर ये टेकनिक इस्तमाल करते हैं जो याद रहें कि ये टेकनिक हम तर इस्तमाल करें जब हमारी फसल के रेड़ जो हमें मार्केट में काम मिल रहे है वीडियो में अंदर तक बन रहें वीडियो का इंतर होगी 20 वाट, 20 वाट में आपको बताँगäl की मात्रा, आप और सस्ती रूप में आप कर सकते हैं, और वहीं आप मैं होती है पोटास होती है हमारी वाइट पोटास होती है इसका इसमाल कप करें और काप कर ना करें और इसके क्या नुकसान हो सकती है हमारी जमीन पर तो वीडियो को अन्य तक जरूर देखते रहें और यदि आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल कि इस तीन के J56 नायटोजन चाहिए 507 परस्वह चाहिए 55 पर्शंट रहता है तो युर्या की मातर हम 57 नायटोजन से ले लेंगे 34 % पोट है PORTIONS की मातर था दो भू वम बात लो बनाइगे ए 1,99 के दों से 27 परशेंट हमें मिल जाती है तो अब इसमें 37% में हम अगर घटा देते हैं तो लगभग हमें 20% नाइट्र वेरेन फिर दूस्टो शुलम जाती है ऐसा points ही थार पूर फिरस्पर की मात्रा को पूरी करने के लिए जो सिम्सांती की मात्रा फ्ह hearts भानि पेने फिर्चिनल मात्रा को पूरी की मात्रा की तो तो एक हम जादे लिननी पड्याइगी तो कि तु कि बराबर हो करते हैं हमें जो बावन चूँन्तिश से वह लगबग एक सो चालीस रुपे केजी मिलेगी और और पोटास की मतर हमारी इठार रुपे गेजी होगी, अगर हम रेच वात करें, दोस्तों, І्यूरीया हमें 7 रुपी की लगती है, sun 251 रुपए की हमें, 52 लगती है, और 7 रुपे की हमें पोटास मातरा लगती है, आगर 168 रुपए कीét अपकी 3 केजी, 1913 आपको थायार होजाएगी, जो की 56 रुपे केजी पर किसाफ से आपको प्राप्त हो जाएगी तो 19-19 की जो एक केजी की रेट है दोस्तों वो आपको 56 रुपे केजी मिल जाएगी तो वहीं अगर आप मार्केट में इसको लेने को जाते हैं अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों 13-43 की 13-43 में दोस्तों 13% nitrogen, 40% phosphorus और 13% ही आपकी potas की मातरा होती है तो आप इसके लिए भी 12-6 का इस्तमाल करेंगे हम और urea का इस्तमाल करेंगे और potas की इस्तमाल करेंगे तो कितनी मातर आगी मैं आपको बताता हूँ परसरोंאפ 9-43 Karena हम 3 की की बनाएंगे तो 3 की बनाने के 14-49 की मातरः चाहिए होगी और 120% हमें चाहिए होगी Sandy प्रसरोंट की मातरा हैं 12-16 का इस्तमाल करते हैं और 120 से मिल जाता है और 20 मिल जाता है और वहीं मिल जाता हमें 0-0t प्रसरोंट मातरा तो अब इसकी मातर हम केलकूट कर लेते हैं तो इसकी मातर को पूरती करने हम 300 ग्राम यूजिया का इस्तमाल करना पड़ेगा तो हमें बाकि जो परसेंटेज है वह हमारा मिल जाएगा वहीं फासपरोग तो हमारा पूरा मिल जाएगा और साथ में हम पर पोटास की मातर तो 650 हम पोटास की मातर इसमें लेते हैं तो हम की मातर की पूरती हम मोपी की इस्तमाल से हम कर सकते हैं वहीं हमें 650 ne लेने होगी तो जब हम यह तीनों को इंक्लूट करते हैं तो हमारा तेरह, Allis, Thiery जो है तीन केजी हमें मिल जाता है कीमत हम देखते हैं तो लगवां पाड़ जाता है एक सो तीस रुपे के जी तो दो सो साथ रुपे का फो गया आपके दो रुपे के यूरिया आपको लगी और इसमें 16 रुपे की जो है आपको पोटास लगी तो इसका हम टुटल केश्विसंग करें तो 278 रुपे के लगबग हमें 3 केजी 13-40-13 हमें राप्त हो जाती है तो इसका अगा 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 देखते हैं तो लगबग 90 रुपे के आपकी बचत हो रही है दोस्तों यह रहे तीन अग्रेट के फर्मूले आप चाहें तो अपने हिसाब से करके भी इसमें देख सकते हैं तो इसी बात यह है दोस्तों की यूदिया आपको 60% मिलता है मोपी आपको 60% पोटास मिलती है तो आप इनका कर लें दोस्तों बात कर लेते हैं बिस्स बात की तो बिस्स बात यह है कि आप जो फासफुरस की मातरा है उसको जो है आप फासफुरिक एसेट की साहते से भी ले सकते हैं और दूसरी बात यह है दोस्तों की आपको पोटास की जो मातरा एमोपी की वो जब रेट कम हो आपके सबज आपको अगर पूटास की मातरा लेनी है तो आप जीरु जीरु पजास के इस्तमाल लेदी करते हैं तो आपको ज्यादा वेनिफेड मिलता है क्योंकि उसमें क्लॉरीड की मातरा नहीं होती है तो यह रही दोस्तों वीडियो बन रहे धनवाद अब वीडियो आपको अच्छा फाइदा नमस्कार दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए जय हिन जय किसान जय जबान